हेलो दोस्तों welcome back to my channel. So आज मैं परचेज़ किया हूँ एलिका का angular chimney. इसमें दो मॉडल आते हैं। एक में ऑटो क्लीन बटन होता है, दूसरे में ऑटो क्लीन बटन नहीं होता है, जिसे बेफल फ़िल्टर बोलते हैं। सो, अगर आप फ्लिपकार्ट देखोगे तो वो लोग कंफ्यूज होके बस वो बेफल फ़िल्टर वाला ही बहुत सारे परचेज़ किए हैं। कोई भी है जो ऑटो क्लीन बटन वाला पर chimney है उसको परचेज़ नहीं किया कोई। <clears throat> आप देख सकते हैं यहाँ पे जो सर्विस सेंटर वाले गाइज़ आए थे, उन्होंने मेरे जो डक्ट साइज़ था मैंने लगाया था उसको ओपन कर दिया है और इस angular chimney को भी ओपन कर दिया है। अब इसके साइज़ लेके वो क्या करेंगे कि सेंटर में उसे बैठाएँगे, फिट करेंगे। सो मैं आपको बता रहा था कि जो chimney होती है वो हमेशा आप ऑटो क्लीन प्रीफर करें। ऑटो क्लीन फिल्टरलेस होना चाहिए कि आप एक बटन प्रेस करें, एक बटन प्रेस करने के बाद जितने भी उसमें गंदगी ऑयल हैं वो ऑयल कलेक्टर में आ जाएँ, आपको दोबारा मतलब ऐसा क्लीन ना करना पड़े। आ, जो ऑटो क्लीन फ्लिपकार्ट पे जिसे मैक्सिमम ने परचेज़ किया है उसका model E S six zero seven होता है। आ, मैं बोलूँगा कि आप उस मॉडल को परचेज़ ना करें, जस्ट एक हज़ार ज़्यादा देंगे आप तो जो E F L six zero seven H A C V A S है, बी एम एस है जो, उसको परचेज़ करें। उसमें क्या है, एक बटन है, सर्कुलर बटन है, जस्ट जो लाइट है, ब्राइट लाइट उसके बगल में ही है। मैंने इस वीडियो में भी पॉइंट किया है, मैंने शॉर्ट भी डाला है, उसमें भी पॉइंट करके बताया है आपको। शॉर्ट भी देख सकते हैं कि आप कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कौन सा chimney है। यहाँ आप देख सकते हैं कि वो डक्ट साइज़ भी निकाल के लगा रहे थे, तो मैंने इसे भी लगाया नहीं, आ, जो साइज़ फिट नहीं हो रहा था मेरे में, तो मैं क्या करूँगा कि इसको आ, काट के फिर बाद में लगाऊंगा, ना लगाऊँ तो भी काम चलेगा, कोई ज़रूरत नहीं है इसको लगाने का क्योंकि छुपा रहेगा। मैं मैं बोर्ड जो है बोर्ड ऐसे कटा के लगाया हूँ कि बोर्ड दोबारा फिट करके लगा दूँगा जिससे छुप जाएगा वो। सो, मैं क्या बता रहा था कि आपको कि ऑटो क्लीन chimney प्रीफर करें, जिसकी प्राइस अभी फ्लिपकार्ट पे चौदह हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये हैं। हाँ, ऑफ़र प्राइस में आप उसे परचेज कर सकते हैं। अभी ऑफ़र चल रहा है तो आपको पंद्रह सौ रुपये के आसपास डिस्काउंट मिल ही जाता है। और जो मैक्सिमम लोगों ने परचेज़ किया उसको ना जाए, उसको ना लें, क्योंकि उसमें ऑटो क्लीन बटन है नहीं। आपको मैनुअली फ़िल्टर निकाल के उसे क्लीन करना पड़ेगा, जो कि बहुत पेनफुल पेनफुल होता है। सो ये क्या था कि ये कस्टमर केयर इन्होंने ही भेज दिया था हमारे घर पे। बस मैंने रिक्वेस्ट नहीं किया, ये आ, मतलब कि जस्ट जो डिलीवरी टाइम था डिलीवर हुआ, जैसे ही इन्होंने नोटिफिकेशन कर दिया सर कस्टमर केयर को, और ये बंदे आके मतलब कि लगाना स्टार्ट कर दिए। <clears throat> पहले इन्होंने साइट का इंस्पेक्शन किया कि मतलब क्या क्या सारी चीज़ें हैं कि नहीं। तो मैंने जो आ, मेरा पाइप साइज़ था उसमें छः इंच का मैंने डक्ट पहले से दे, दे चुका था घर बनाने के टाइम ही।
उसको निकालने के लिए। तो इन्होंने साइज़ ले के पूरा इस वॉल पे इन्होंने इसे लगा दिया। आप देख सकते हैं कितने इजी तरीके से इसको इंस्टॉल कोई भी कर सकता है, कोई ज़रूरी नहीं कि यही करें। लेकिन यह क्या होता है कि आपकी जो गारंटी पीरियड है स्टार्ट हो जाती है कि कुछ एक डॉक्यूमेंट फिल कराते हैं, साथ में आपका जो परचेज किया स्लिप भी फ़ोटो के लेके लेके जाते हैं कि हाँ और ये बाद में रजिस्टर कर देते हैं अपने साइट पे कि हाँ हमने आ, इसे आ, लगाया है और प्रोडक्ट जो है क्वालिटी वाइज अच्छा है। इसको लगाना काफ़ी इजी है। अभी देख सकते हैं ये बस पॉइंट करके इसमें ड्रिल करके होल करके इसे फिट कर देंगे यहाँ पे पीछे और फिर इस Chimney को उठा के वहाँ पे लगा देंगे। ये देख सकते हैं मैंने जो पीछे का जो वुडन रखा था उसको छः एम एम की प्लाई लगाई थी क्योंकि मुझे पता था कि ड्रिल करने में प्रॉब्लम हो सकती है। और ये जो डक्ट पाइप के ऊपर जो लगाते हैं ये बस टीन का बहुत पतला मटेरियल होता है। मेरा तो प्ला वहाँ पर लक्कड़ का मैंने बनवा रखा है इसलिए मैं इसे लगाऊंगा नहीं। और ये लुक वाइज Chimney काफ़ी ब्यूटीफुल दिखती है। देख सकते हैं आप जो जो सर्कुलर बटन है ना, सर्कुलर बटन है तेरह हज़ार नौ सौ निन्यानवे नहीं होता है, यही ऑटो क्लीन बटन है। इस डब्बे पे भी इसकी प्राइस शायद उनतीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये मेंशन होती है और जो नॉन ऑटो क्लीन है उस पर अट्ठाईस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये मेंशन। लेकिन कन्फ्यूज़न ये था मुझे कि मेरे बॉक्स पे एस सिक्स ज़ीरो सेवन लिखा हुआ था, आ, लेकिन जो अंदर का आइटम था वो सिक्स ज़ीरो सेवन था, ना कि एस सिक्स ज़ीरो सेवन था। सो मैं थोड़ा कंफ्यूज था। मैंने भाई से बोला भी था कस्टमर केयर से कि जो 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 लगाने वाले आए थे कि भाई देखो ऊपर क्या लिखा हुआ है, अंदर पता नहीं क्या माल है। तो उन्होंने खोल के ओपन करके दिखाया भैया कि आपका जो आइटम है सही आया है, जो आपने परचेज़ किया है वही आया आपको। सो, जब भी आप कोई भी Chimney परचेज करते हैं तो ये बातें ज़रूर ध्यान रखें कि आप फिल्टरलेस जाएं और सक्शन पावर ज़्यादा होना चाहिए। मैंने क्या किया था कि मेरा मैंने इसे फर्स्ट फ्लोर पर लगाया हुआ है और थर्ड फ्लोर के ऊपर मैंने पाइप डाल रखा था और पाइप मेरी चार चार इंच की थी। चार इंच में मैंने छः इंच का डक्ट लगाया था और मैं ऊपर जाके भी चेक किया कि वन टू थ्री में क्या मतलब कि सक्शन पावर इसकी सही है कि नहीं है, मतलब वहाँ से हवा निकल रही निकल रही है। मैं सबसे ऊपर से मोमती में जाके वहाँ से मतलब हवा चेक किया और नीचे वन टू थ्री करके मैंने चेक किया तो आवाज़ काफ़ी प्रॉपर हवा वहाँ से निकल रही थी। आ, मैंने इसका भी वीडियो डाल दिया है कि डक्ट से हवा कितनी तेज़ आ रही है प्रेशर से, तो आप ये वरी ना हो कि आपकी थर्ड फोर्थ फ्लोर है और पाइप इंच छः इंच है तो ये सक्शन पावर इसकी ख़राब है। सक्शन पावर इसकी काफ़ी अच्छी है, बारह सौ सी एम एच की सक्शन पावर यूज़ करते हैं तो ईज़िली आपकी हवा ये निकाल के बाहर कर देगी three third fourth floor fourth floor तक ईज़िली, क्योंकि मेरा जो पाइप मैंने डाला था थर्ड फ्लोर तो मेरा है, फोर्थ फ्लोर में मोमती है, मोमती के ऊपर फिर मैंने मोमती के ऊपर मतलब चार फीट तीन फीट ऊपर मैंने उस पाइप को निकाला है जो कि फर्स्ट फ्लोर से ईजिली हवा को वहाँ तक बाहर फेंकता। मैं कंफ्यूज था कि मैं कितना लूँ, बारह सौ सी एम एच लूँ या चौदह सौ सी एम एच का लूँ, क्योंकि angular चिम Chimney में <clears throat> पंद्रह हज़ार के अंदर बस यही एक था जिसमें बारह सौ सी एम एच था। angular में बाकी जितने भी सी एम एच हाई में ले जा रहा था तेरह सौ चौदह सौ तो अराउंड पच्चीस हज़ार के आसपास पड़ रहे थे। सो उतना बजट नहीं था, बस मैं रिस्क लेके लिया था इसे। मैं सोच रहा था कि अगर ये नहीं लगेगा तो मैं इसे सेकेंड फ्लोर पे शिफ्ट कर दूंगा और फर्स्ट फ्लोर पे बाद में परचेज़ करूँगा अपने लिए मैंने।
और angular chimney देखने में देख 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 सकते हैं आप, जब ये लगा रहा था तो मेरा जो बोर्ड था वो भी अड़ रहा था यहाँ पे। वो बोला लक्कड़ अड़ रहा है, इसको निकालना पड़ेगा क्योंकि एग्जैक्ट साइज़ मेरे कारपेंटर ने साठ सेंटीमीटर दिया था। तो उसके बाद उसने उस बोर्ड को लगाने के लिए यहाँ पे बीडिंग लगा दिया, जो कि बीडिंग वहाँ पे अड़ रहा था, बीडिंग तो उन्हें इन्होंने क्या किया, बीडिंग को भी इन्होंने निकाल दिया यहाँ से। वो बोले थे कारपेंटर को बुलाओ, लेकिन कारपेंटर अवेलेबल नहीं था वहाँ पे मेरे इस टाइम पे। तो मैंने बोला भैया आप निकाल दो, ये बस दो किल पे लगा हुआ है, दो तीन किल लगाएँ, इसको आप निकाल दो और बाद में मैं क्या करूँगा अपने कारपेंटर से लगा लूँगा। तो इन्होंने लगे हाथ इसको निकाल भी दिया। हाँ, जो देख सकते हैं यहाँ पे स्क्रू से ही मार के उसने निकाल दिया यहाँ पे। हाँ, क्योंकि अगर आप बोलते हैं तो अगर आपकी साइड न्यू बनी हुई है तो आ, कुछ प्रॉब्लम तो आ सकती है, क्योंकि लकड़ का आपने काम कराया होगा तो ज़रूरी नहीं है कुछ ना कुछ दिक्कतें आती। मैंने मैंने पूरा प्रिकॉशन ले रखा था, मैंने छः इंच का डक्ट ऊपर भी कटाया था, छः इंच का मतलब कि घुमा के पाइप आराम से चल जाए, फिर भी मतलब इनको प्रॉब्लम हुई। तो जब भी आप घर बनाएं या chimney लगाने का सोच रहे हैं, अगर आपके पास ऑटोमेटिक मतलब कि आपने किचन बना रखा है तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखें कि आपको chimney साइज़ क्या यूज़ करनी है, सिक्सटी सेंटीमीटर यूज़ करनी है या नाइन्टी सेंटीमीटर यूज़ करनी है। अगर आपकी ह्यूज फैमिली है तो हमेशा नाइन्टी सेंटीमीटर गैप छोड़ें। और मेरी स्मॉल फैमिली है, हम लोग ओनली फोर, मैं, वाइफ और डॉटर हैं, मम्मी भी मेरी रहती है, तो maximum four to five people रहते हैं घर में। तो थ्री बर्नर हॉब मतलब सफिशियंट है और इसके लिए साठ सेंटीमीटर की chimney सफिशियंट होती है। <clears throat> तो chimney खरीदते वक्त ये सब चीज़ें आप ध्यान में ज़रूर रखें कि घर में कितने मेंबर हैं, कितने स्टोव वाला बर्नर है। अगर चार बर्नर यूज़ करते हैं तो नाइन्टी सेंटीमीटर में जाएं। और एक क्या होता है, जो डिस्टेंस होता है कि बर्नर से जो chimney का डिस्टेंस वही मायने रखता है कि कितने पे लगाना है आपको। तो हमेशा प्रीफर करें कि twenty, twenty eight centimetre gap हो आपके स्टोव से और chimney का। अदरवाइज़ वो क्या होगा कि आप एग्जैक्टली सही से यूज़ नहीं कर पाएंगे अपने हॉब को भी, अपने गैस को भी, उसका भी वो जो फ्लेम होता है उसको भी सक्शन में आ जाएगा। तो ये सब चीज़ें ध्यान रखें कि कितना ऊंचाई पे लगाना है। और ये आप अगर न्यू घर बना रहे हैं और अगर आप लकड़ का काम करा रहे हैं तो ये सब चीज़ें बहुत ध्यान रखनी पड़ती हैं, क्योंकि जो कारपेंटर होते हैं इतने एक्सपर्ट नहीं होते हैं, उनको पता नहीं होता कि कितना रखना है कितना नहीं रखना है। बस वो यही लेके चलते हैं कि साठ सेंटीमीटर कर लेंगे, इतने में हो जाएगा, लेकिन वो ध्यान नहीं देते कितनी हाइट होनी चाहिए, कितनी हाइट लेनी चाहिए हमें और कितना स्पेस देना चाहिए, कहाँ पे डक्ट साइज़ काटना है। क्योंकि अगर आप मैं नहीं मैं अभी देख सकते हैं कि मैंने घर कम्प्लीटली बना लिया है और अभी कारपेंटर भी पैसे लेके जा चुके हैं। तो क्या होता है कि एग्जैक्ट आप, आप बुलाने जाओगे ना तो आएंगे नहीं वो, क्योंकि उनको सारे पैसे मिल चुके हैं। अगर आप पैसे रोके हैं तो भी आके वो काम करेंगे, अदरवाइज़ वो काम नहीं करेंगे। तो सेम प्रॉब्लम मुझे हुई थी यहाँ पे, मैंने बोला भैया आप निकाल दो, मैं दूसरे कारपेंटर को बुला लूँगा और बाद में काम करा लूँगा। तो देख सकते हैं आप यहाँ लगा रहे हैं, ये लग चुका है अब।
अब दूसरा प्रॉब्लम इसमें यह आया कि मैंने जो बोर्ड लगा रहा था लक्कड़ का, वो काफ़ी नीचे तक आ रहा था, वो लग नहीं रहा था, क्योंकि ये जो angular chimney के जब हॉप था वो बाहर निकल रहा था। सो ये सारे थोड़ा इनको प्रॉब्लम हुई थी स्टार्टिंग में, लेकिन बाद में मैंने आके इनको बोला कि कोई दिक्कत नहीं है, आप लगा दो, मैं बाद में कारपेंटर बुला के सही करा लूँगा। एक्चुअली क्या होता है कि जो घर बनाते हैं हम लोग वो चार इंच की दीवार पे मैक्सिमम घरें बन, बनती हैं, जो पंद्रह बाई साठ की होती हैं, बारह इंच की दीवार नहीं लगाते हैं लोग। तो चार इंच में प्रॉब्लम होती है कि हम लोग छः इंच का पाइप नहीं डाल सकते हैं। मैंने चार इंच का पाइप डाला था तो मैंने इन्हें क्लियर बोल दिया था कि भैया चार इंच का पाइप मैंने डाला है, तो इन्होंने एक रिटर्न लिया था मुझसे और बोल रहे थे कि एक्चुअली क्या होता है कि छः इंच का पाइप है तो छः इंच छः इंच का इसका आ, आ, सिल्वर एल्युमिनियम जो एल्युमिनियम का पाइप लगा है तो छः इंच के हवा से जाना चाहिए, अदरवाइज़ क्या होता है कि थोड़ा chimney आवाज़ करती है। तो मैंने बोला कोई दिक्कत नहीं भैया, अगर आपकी वारंटी रिमेन रहती है, उन्होंने ये बोला कि कोई दिक्कत नहीं है, आपकी वारंटी रिमेन मोटर की पंद्रह साल ही रहेगी, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। तो मैं बोला कोई नहीं, थोड़ा सा आवाज़ में बियर कर लूँगा। उन्होंने बोला आवाज़ भी नहीं आएगी अगर छः महीने में आप सर्विसिंग कराते रहते हो तो सर्विसिंग का चार्ज आपका बढ़ जाएगा। और एलिका में क्या होता है कि सर्विसिंग चार्ज थोड़ा ज़्यादा लेते हैं लोग, सत्रह सौ रुपये के आसपास बता था कि मतलब कि मंथली सिक्स मंथली आपको खर्च करने पड़ेंगे। लेकिन मुझे नहीं लगता कि अगर आप ईयरली मंथली आप ऑटो क्लीन करते रहते हैं तो मुझे लग, नहीं लगता कि सर्विस की इतनी ज़्यादा ज़रूरत पड़ने वाली है। ये इस एल्युमिनियम का चार्ज भैया ने मुझसे आठ सौ रुपये लिए थे, तो मैंने बोला हाफ़ यूज़ कर लो और दो रूम में मुझे और लगाने हैं, दो फ्लोर में और chimney लगानी है तो मैं यूज़ कर लूँगा इसे। तो उन्होंने हाफ़ कट करके यूज़ कर लिया था, आठ सौ रुपया इसका चार्ज लिया था उन्होंने। और फिर जो सर्विस आके इन्होंने लगाया था उसका पाँच सौ नब्बे रुपया। सो टोटल जो मुझे मुझसे जो इन्होंने लिया तेरह सौ नब्बे रुपया चार्ज मुझे किया था इन्होंने, और कोई एक्स्ट्रा चार्ज मुझसे नहीं लिया क्योंकि हमारा मैंने सारे सारे साइज़ करके लगा के रखे थे तो कोई इनको दिक्कत नहीं हुई, बस टेप मार के लगा के चले गए लोग। सो एग्जैक्ट खर्च जो इंस्टॉलेशन में मेरा हुआ था तेरह सौ नब्बे रुपये और chimney मैंने चौदह हज़ार नौ सौ नब्बे में परचेज़ किया था, उसमें मैंने चौदह चौदह हज़ार नौ सौ नब्बे मैंने डिस्काउंट लगा लिया था पंद्रह सौ रुपये का, तो काफ़ी रिजनेबल रेट में मुझे ये chimney भी आ गई और मेरे किचन का लुक भी काफ़ी अच्छा हो गया। मैं आपको इसको लगाने के बाद एक वीडियो इस, इसी में वीडियो दिखा दूँगा कि मैं कैसा वो लुक देता दे रहा था, कैसा उसके फंक्शनैलिटी है। ये elica brand की chimney है और ये six zero seven V M S है। मैंने दो तीन वीडियो शॉर्ट वीडियो भी डाल रखे हैं कि आप जाके देख सकते हैं अगर आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है देखने के लिए। थोड़ा ये वीडियो लॉन्ग बन गया क्योंकि आ, आ, मैंने सारे कवर किए थे, सारे स्टेप्स कवर किए थे कि आपको आ, अगर आप chimney लेते हैं angular chimney तो आपको क्या क्या दिक्कतें आ सकती हैं, क्या आपको चूज़ करना है। सक्शन पावर कभी भी कॉम्प्रोमाइज़ मत मत करें। अगर आप ये जो एल्युमिनियम पाइप सीधे यहाँ से निकल बाहर निकालते हैं तो सक्शन पावर कोई भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ग्यारह सौ, हज़ार, हज़ार तक भी ले सकते हैं। लेकिन अगर आप इसको डक्ट से मतलब पाइप के थ्रू ऊपर भेजना चाहते हैं तो हमेशा बारह सौ सी एम एस से कम ना लें, मेरा यही प्रेफरेंस रहेगा।
ये देख सकते हैं थोड़ा सा अड़ रहा था वहाँ पे लक्कड़ भी, इन्होंने भैया ने थोड़ा सा मोड़ के इसको लगा दिया, बोला कोई दिक्कत नहीं होगी इससे। और मैंने इसका प्रोविज़न भी जो बोर्ड का प्रोविज़न ऊपर ही दिया था कि कुछ भी बाहर से दिखे ना, सारा नीट क्लीन रहे। तो आपको हमेशा ये सोच के पहले ही मतलब घर बनाते वक्त सोचना होगा कि अगर बोर्ड आपको छुपाना है तो मैंने क्या किया था, बगल वाले खाने में ही लाइटिंग का पावर दे दिया था और नीचे से सप्लाई दे दिया था, बस बटन दबाने पे ये ऑन ऑफ हो जाएगा। आ, मैंने बहुत सारे शॉर्ट वीडियो वीडियोज़ इसके डाल के रखे हैं, तीन चार वीडियो डाल दिए हैं जो कि आपको ईजिली जाके अगर टाइम कम है आपके पास तो उसको देख सकते हैं। और हमेशा Chimney परचेज़ करते समय इन सब चीज़ों का ध्यान रखें आप। मैंने इस ब्रांड को लिया, इसको किसी ने फ्लिपकार्ट पर परचेज़ नहीं किया था, मैं फर्स्ट पर्सन हूँ जो इसको परचेज़ किया हूँ। मैं जानता था कि मुझे ऑटो क्लीन ही चाहिए, मुझे नॉन ऑटो क्लीन जाना ही नहीं है, और बंदों ने नॉन ऑटो क्लीन की लाइन लगा दिया, तेरह सौ चौदह सौ बंदों ने इसे परचेज़ किया है। हाँ, बस इसकी एक डिमेरिट इसमें ये है कि अगर आप हाई स्पीड वन टू थ्री चले जाते हैं और आप बाद में मतलब मोशन सेंसर के थ्रू टू पे जाना चाहते हैं तो टू पे नहीं जा सकते हैं, आपको बटन प्रेस करना पड़ेगा। तो अच्छी बात है, इसमें बटन भी दिया हुआ, मोशन सेंसर भी है, ऑटो क्लीन भी है और लुक वाइज तो काफ़ी प्यारा है। सो देख सकते हैं भैया ने इसे आसानी से इस पर लगा दिया यहाँ पे और ये टेप मार दिया यहाँ पे लगाने के बाद, और ये अंदर अंदर ही घुमा के वहाँ पे उस पाइप में उन्होंने लगा दिया और आसानी से लग गया, देख सकते हैं। और ये डब्बे के अंदर छुप भी जाएगा, कुछ भी दिखेगा नहीं। ये जो ब्लैक के ऊपर दिख रहा है उसके ऊपर भी मैंने बोर्ड लगा रखा है वाइट रंग का, वो ऊपर से लगा दूंगा। आप देख सकते हैं कि दो वहाँ पे एल बिहारी कब्जे लगे हुए हैं, उन कब्जों में उसको लगा के हुक लटका दूंगा तो काफ़ी नीट क्लीन दिखेगा, कुछ भी दिखेगा नहीं आपको। ये थोड़ा सा ये देख सकते हैं कि जो डब्बा डब्बा है सही से बंद नहीं हो रहा, तो उसको भैया प्रेस कर रहा है उस पाइप को, प्रेस करके ऊपर से जो लकड़ का गिरेगा फट्टा वो मतलब सही से बंद हो जाएगा। अगर आप आपकी किचन बना रहे हैं तो इन सब चीज़ों का हमेशा ध्यान रखें कि कहाँ से सक्शन पाइप जाएगा, कहाँ से आप पाइप डलवाए हैं, हाँ कहाँ से आपको वायर छुपाने के लिए बोर्ड कहाँ अंदर ही प्रोविज़न देना पड़ेगा। तो इन सब चीज़ों का हमेशा ध्यान रखें आप, जिससे आपको बाद में कोई दिक्कत नहीं होगी। और देख देख सकते हैं यहाँ पे बोर्ड लगा हुआ मेरा अंदर ही मैंने बोर्ड लगा दिया, यहाँ पे बोर्ड लगा के उसने भैया ने यहाँ पे नीचे से ऑन करके आपको दिखा देगा कि कैसा दिख रहा है।
तो भैया ने यहाँ पे ऑन किया। ऑन करते ही ये देख सकते हैं ऑन हो चुका है। तो मुझे बता रहा था कि ये आप बटन यूज़ कर सकते हैं, यहाँ पे यहाँ पे ऑटो क्लीन भी दिया हुआ है। आ, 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 इस भैया के अलावा मैंने क्या किया था कि अपना ही भी एक review दे दिया था कि कैसे ऑन ऑफ करेंगे आप। देख सकते हैं वन टू थ्री आगे पीछे बंद करके भी दिखा रहा है। ये ऑटो क्लीन बटन जो है उसको दिखा रहा है कि नाइन मिनट में आपके प्रेस करते हैं तो नाइन मिनट दिखाएगा आपको। नाइन मिनट के बाद ये मतलब कि ऑटो क्लीन होके नीचे ट्रे लगा हुआ था, ये ट्रे लगा के दिखाएगा आपको। उस ट्रे में सारा जो ऑयल होगा वो कलेक्ट होके आ जाएगा। देख सकते हैं भैया लगा रहा है नीचे जो ऑयल कलेक्टर है ट्रे। सो देख सकते हैं अब मेरी बारी आ चुकी है, मैं इसको टेस्ट कर रहा हूँ। टेस्ट करने के बाद मैंने मैं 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 भी टेस्ट करता हूँ। इसमें बता रहा था बहुत हवा कम आ रही थी, तो उसने बताया कि हाँ सक्शन होता है, ऐसा नहीं है कि सक्शन नहीं हो रहा है। सो नॉइज़ लेवल थोड़ा सा ज़्यादा था तो वो चलता है इतना तो मतलब कि
सो, दोस्तों ये फाइनल लुक है मेरी Chimney का। आ, मैंने बहुत सारे वीडियोज डाल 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 चुका हूँ, उसे जाइए देखिए। और thank you so much guys for watching my videos. Please like share subscribe my channel.